आपके पास redmi note 13 है, 13 pro है, प्लस है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप double tap to on screen, double tap to off screen की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो आप जाएंगे सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको lock screen पे क्लिक करना है। Double tap to on off screen पे क्लिक करके इसको ऑन कर देंगे, ठीक है, और यहाँ पे बैक कर लेंगे। डबल टैप करेंगे तो आपकी स्क्रीन ऑफ नहीं हो रही ना अभी, तो ये हो गया आपके lock screen का ऑप्शन, जो कि lock screen पे ही काम करता है। एक बार देखेंगे, ये ऑन है, तो ये आपका डबल टैप सिर्फ lock screen पे काम करेगा। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर आपके होम स्क्रीन पे भी डबल टैप का ऑप्शन है तो ऐसे सेलेक्ट करके, मतलब स्क्रीन को क्लिक करके रखेंगे, सेटिंग पे जाएंगे, मोर पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे अगर डबल टैप का ऑप्शन है तो उसे इनेबल कर देंगे, तो यहाँ पे आपका कहीं पे भी डबल टैप का ऑप्शन नहीं है, ठीक है। होम स्क्रीन पे ये काम नहीं करेगा, होम स्क्रीन को ऐसे बंद करेंगे और डबल टैप करेंगे तो ये आपका वर्क करता है इस टाइप से, मतलब स्क्रीन ऑफ है, ऐसे टैप करेंगे डबल, तो ऐसे करके स्क्रीन आ जाती है। इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।